बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान। बहुत हुआ सम्मान।
भारत माता की जय। हमारी इंडियन hockey टीम उनचास साल के बाद आफ्टर 49 इयर्स सेमीफाइनल में पहुँची थी। फिर फिर क्या हुआ? अरे हुआ क्या फिर? फिर modiji ने tv पे वो मैच देख लिया और इंडियन team match haar gayi. नहीं, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये सोशल मीडिया में नालायक विपक्षी लोग ट्रेंड करवा रहे हैं कि modiji ने tv देख लिया, इसकी वजह से हमारी hockey टीम haar gayi. समझ रहे हैं? ट्रेंड चल रहा है, हैशटैग panauti. ये क्या बात हुई यार? modiji तो अच्छी भावना के साथ सुबह सुबह जल्दी उठे, तड़के नहा धो करके बेचारे हैं, दाढ़ी बाल को अच्छे से कंघी वंघी करके tv के सामने बैठे और खिलाड़ियों को चीयर्स भी कर रहे थे। हाँ, मोदी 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 मोदी, अच्छे से चीयर्स कर रहे थे। नहीं नहीं, हिंदुस्तान में आजकल चीयर्स करने का यही ट्रेंड चल रहा है, लेटेस्ट ट्रेंड यही है। कहीं पर कुछ भी होता है तो चीयर्स इसी तरीके से किया जाता है। वो चीयर्स कर रहे थे और बाद में अचानक पीछे से नड्डा साहब ने आके बताया कि ये तो आप देख रहे हो और वो टीम हार भी गई। बताइए, अब haar gayi टीम <laughs> तो इसमें modiji की क्या गलती है भाई, है? और ये नालायक लोग ट्रेंड करवा रहे हैं हैशटैग panauti. अरे किसी के tv dekhne से कोई मैच हार जाएगा क्या? मतलब ये लोग जो बंगाल में जो चुनाव हारे थे, तो क्या इसका मतलब modiji tv देख रहे थे इसलिए बंगाल का चुनाव हार गए? मतलब कुछ भी चाहते क्या हो, मतलब क्या चाहते हो कि modiji अब अपनी tv भी छोड़ दे, मतलब tv भी ना देखे modiji? हद है यार। यार कई बार कंफ्यूजन में कुछ कुछ मामला गड़बड़ हो जाता है। एक तो सुबह तड़के का मैच था, अर्ली मॉर्निंग, modiji बस नींद से उठे ही थे और किसी ने आके उनको बताया कि ये बेल्जियम के साथ मैच है। अब नींद में सुबह सुबह तड़के थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया। हाँ, modiji को लगा कि शायद बीजेपीएन के साथ मैच है, बस इसी कंफ्यूजन में वो दूसरी टीम को चीयर्स करने लगे, है, अब वो टीम जीत गई। हो जाता है कंफ्यूजन कभी-कभी, लेकिन देखो modiji का मास्टर स्ट्रोक कभी खाली नहीं जाता है। हाँ, गलती हो गई, कंफ्यूजन सुबह सुबह तड़के का मामला था सुनने सुनाने में। बाकी ऐसे थोड़ी होता है कि किसी की tv देख लेने से कोई हार जाएगा। है? अगर मान लो लोग मान भी जाएं कि किसी के tv dekhne से आ, कोई हार सकता है, तो आज देश में किसान हार रहा है, आज देश में बेरोजगार हार रहा है, आज देश में महंगाई हार रही है। तो इसका मतलब modiji 18-18 घंटे tv देखते हैं। हुँ? ये क्या बात हुई? अच्छा, कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि modiji ये तो मेंस वाला जो मैच था, बॉयज़ वाला hockey टीम का, ये तो आज हार गए। प्लीज़ modiji हाथ जोड़ रहे हैं, अभी गर्ल्स hockey टीम का सेमीफाइनल मुकाबला बचा हुआ है, उस दिन आप सुबह जल्दी मत उठना। और बाई the वे अगर उठ भी जाते हो ना तो ये मोर तोते जो आपके पले हुए हैं इनको दाना वाना डाल देना। अब ऐसे भी मोर को दाना डाले हुए modiji साल भर हो चुका है, हाँ, अभी कोई लेटेस्ट फोटो भी नहीं आई है। और इसके बाद में जब इंडियन team match जीत जाए तो फिर क्रेडिट लेने के लिए आप आ जाना, नहीं मतलब बधाई देने के लिए आप आ जाना। हाँ, तो भैया कुल मिलाकर के अभी medal की ज़रूरत है देश को। हाँ, नालायकों याद रखो, किसी के tv dekhne से कोई मैच नहीं हारता है। हाँ, मतलब अगर क्या होगा कि अभी यूपी में जो चुनाव है, पंजाब में दूसरी जगह चुनाव है, हैं, तो नड्डा साहब की प्रायोरिटी क्या होगी कि कैसे भी करके सब लोग मिलके modiji को रोको, कहीं tv ना देख लें। हाँ, तो उधर रैली चुनाव प्रचार छोड़ करके इधर लोग लगे रहेंगे कि modiji को tv dekhne से रोको। यार ऐसा थोड़ी होता है। आ, ये लोग अपनी आ, मेहनत से, अपनी हरकतों से, मतलब अपने तरीकों से भी चुनाव हार सकते हैं, इसका tv से कोई लेना देना नहीं है, समझा करो। हाँ, बहुत हुआ सम्मान।
बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान, बहुत हुआ सम्मान।